फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए फिर से एक खूबसूरत सी केबल स्टिच वाली कैप लाए हैं। बनाने में बहुत आसान है, इसका ऊपर का हिस्सा भी बहुत अच्छा है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बेसिक स्टिचेस से ही बनाना है। इसके लिए हमने वर्धमान की ऊन ली है। ये 50 ग्राम का गोला है, हमें दो गोले ऐसे लगेंगे लगभग। तो हम सबसे पहले यहाँ पर एक 3.5 mm का क्रोशेट नीडल की मदद से बनाने वाले हैं। सबसे पहले एक फाउंडेशन स्टिच बना लेंगे, यानी एक फंदा पहला बना लेंगे। उसके बाद चेन बनाएँगे। चेन इस हिसाब से बनाना है हमें कि फाइव का मल्टीपल हो, यानी पाँच का गुणक में हमें यहाँ पर चेन बनानी है और अपने सर का सरकमफेरेंस के हिसाब से भी रखनी है। तो हम यहाँ पे 85 चेन बना रहे हैं, जो कि एडल्ट साइज़ के लिए ठीक है, पूरा सरकमफेरेंस इसमें सही रहेगा। 85 चेन हमारी रेडी है। ये हमारे नॉर्मल एडल्ट साइज़ के लिए सही है। इसके बाद हम चेन की सीध देखते हुए एंड्स को इस तरह से स्लिप स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इंसर्ट किया लास्ट चेन में और एक फंदा ग्रैब किया और उसी से ही पहला जो चेन का था उसको भी उसमें से निकाल दिया। तो ये इस तरह से एक फंदा रह गया, ये जुड़ गई हमारी पूरी चेन। अब ये जो छोटा धागा है ये हम चेन के साथ ही रखते हुए छुपा देंगे। तो हम तीन पहले चेन बना लेते हैं, उसके बाद अगली चेन में जो प्रीवियस रो की है उसमें एक बनाते हैं double crochet. ध्यान से देखिए इस इस तरह से एक फंदा हमारे पास है, एक यार्न ओवर किया इस तरह से, अगली चेन में इंसर्ट किया, एक फंदे को फिर से देखिए यार्न ओवर, एक फंदा ग्राफ किया, तीन को दो और दो को एक किया। इसी तरह से पूरे सर्किल में हमें हर प्रीवियस रो की चेन में यानी प्रीवियस स्टिच में हमें एक एक double crochet बनाते हुए जाना है। हम सबसे पहले यहाँ बॉर्डर बना रहे हैं। बॉर्डर ये जो छोटा हिस्सा है ये चेन के साथ ही रहेगा तो ये पूरा इनविजिबल हो जाएगा। इस तरह से हमें फर्स्ट रो में सिर्फ और सिर्फ डबल क्रोशेट्स बनाने हैं। बॉर्डर हमारा पाँच से छः लाइंस का रहता है, जितना आप चौड़ा चाहे उस हिसाब से। लास्ट में हम यहाँ थर्ड चेन में स्लिप स्टिच कर देंगे। हर रो में हमें स्लिप स्टिच करनी होगी थर्ड चेन में। हमने पूरे में double crochet की लाइन बना ली है, फर्स्ट रो पूरी हो गई है हमारी। एंड में अब हमें यहाँ थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करनी है। तो इंसर्ट किया क्रोशेट को और एक फंदा ग्रैब करके उसमें से मेन स्टिच को निकाल दिया। तो ये हमारा फर्स्ट रो पूरी हुई। फिर से हम अगली रो के लिए तीन चेन बनाएंगे। पूरे बॉर्डर में हमें एक सा ही करना है, इसलिए हम आपको एक ही रो दिखाएंगे। अब देखिए यार्न ओवर और जो नेक्स्ट स्टिच है ये चेन के जस्ट बाद वाली नेक्स्ट स्टिच, इसमें आगे से इस तरह से इंसर्ट करना है क्रोशेट को और एक या ग्रैब करना है, तीन को दो और दो को एक। इस तरह को कहते हैं फ्रंट पोस्ट double crochet. अब पीछे से हम अगले स्टिच में लेंगे तो उसे हम कहेंगे बैक पोस्ट। देखिए यार्न ओवर, अगली प्रीवियस रो की स्टिच में पीछे से इस तरह से तीन को दो और दो को एक, तो ये हो गया बैक पोस्ट double crochet. तो ये यहाँ पे फ्रंट पोस्ट double crochet बनाना है अल्टरनेट में हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट और बैक पोस्ट डबल क्रोशेट बनाते हुए ये रिब्ड बॉर्डर बनाना है। तो हर रो में हमें यही करना है, एक बनाना है सबसे पहले फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट, फिर उसके अगला बनाना है बैक पोस्ट डबल क्रोशेट और इसी तरह से हमें बनाते हुए जाना है। एंड में ये देखिए रिब्ड जैसी बन जाती है। एंड में हमें थर्ड चेन में स्लिप स्टिच कर देनी है। ये एंड वाला भी हमारा फ्रंट पोस्ट ही आना चाहिए और यहाँ पर हमें थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करनी है। हर रो हमें इसी तरह बनानी है, चार से पाँच रो। इस तरह से हमने ये छः रो का बॉर्डर तैयार कर लिया है। हमने इसमें फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट बनाया था और हर रो में स्लिप स्टिच करते गए थे एंड में। अब फिर से तीन चेन बनाई है हमने, यार्न ओवर किया है और अभी देखिए हाफ डबल क्रोशेट बना रहा है। यार्न ओवर, नेक्स्ट स्टिच में इंसर्ट किया क्रोशेट को, थ्री स्टिच हुए, तीनों को एक साथ निकाल दिया। ये कहलाता है हाफ डबल क्रोशेट। पूरे सर्किल में हर स्टिच में हमें अब हाफ डबल क्रोशेट बनाना है। एक्चुअली हम बॉर्डर के जस्ट बाद भी डिज़ाइन शुरू कर सकते थे, बट हम डिज़ाइन में थोड़ा सा झिरापन है, इसलिए हम यहाँ पर ये हाफ डबल क्रोशेट और उसके बाद एक रो डबल क्रोशेट की बनाएंगे, उसके बाद ही डिज़ाइनिंग शुरू करेंगे। तो इस तरह से हम पूरे में हाफ डबल क्रोशेट की लाइन बना लेंगे। आसानी से तीनों को एक साथ उतारना है। एंड में जाके थर्ड चेन में स्लिप स्टिच कर देनी है। एक रो के बाद अगली रो में डबल क्रोशेट बनेगा। ये हमने हाफ डबल क्रोशेट की रो को कंप्लीट किया, स्लिप स्टिच भी कर लिया। अब हम फिर से तीन चेन बनाएंगे और नेक्स्ट रो हमारी डबल क्रोशेट की होगी, यानी यार्न ओवर किया हमने, नेक्स्ट स्टिच में क्रोशेट को इंसर्ट किया और थ्री स्टिचेस को पहले टू किया और टू को वन। इस तरह करते हुए अब हर स्टिचेस में हमें एक एक डबल क्रोशेट बनाते हुए पूरी लाइन को कंप्लीट करना है। बहुत ही आसान है और सारी स्टिचेस जो अभी तक हमने यूज़ की है वो बहुत ही आसान है। बस अभी एक नई स्टिच हम आपको दिखाएंगे, एक्सटेंडेड डबल क्रोशेट, वो अभी आप देखिएगा। Front post double crochet extended form में वो दिखाते हैं। हमने सेकेंड रो भी कंप्लीट कर ली है बॉर्डर के बाद, जो कि डबल क्रोशेट थी। अब हम डिज़ाइनिंग स्टार्ट करेंगे, तो उसके लिए आप देखिए सबसे पहले हम सिर्फ एक चेन बनाएंगे। ये एक चेन हमने सिर्फ बनाई और बेस पे चेन वाली हिस्से पे से हम अब यार्न ओवर करने के बाद चेन जो नीचे है उसी के साथ हम एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बना देंगे। ये इसलिए जिससे लुक में कोई अंतर ना आए। ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बन गया सेम इसी के बेस के साथ।
इसके बाद हम यार्न ओवर करेंगे, दो स्टिचेस को स्किप करेंगे। ये देखिए यहाँ पे जैसे इसके ऊपर बनाया, दो को छोड़ देंगे हम। और तीसरी जो हमारी डबल क्रोशेट है प्रीवियस रो की, उस पर हम एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट लेकिन एक्सटेंडेड फॉर्म में, देखिए तीन है हमारे पास स्टिच, उसमें से सबसे पहले पहली स्टिच को उतारा, फिर दो को उतारा और फिर एंड में दो को। इस तरह से ये थोड़ी लंबी हो जाती है, इसीलिए हम कहते हैं extended double crochet front post. अगले स्टिच में भी extended front post double crochet ही बनेगी, यानी हमने दो स्टिच स्किप की और उसके बाद दो स्टिच में ये extended front post double crochet बनाया। अब इसको आगे की तरफ झुका लेंगे और जो पीछे दो स्किप की थी हमने स्टिचेस, यानी जो छोड़ दी थी दो स्टिचेस, अब उन दोनों में हम बनाएंगे डबल क्रोशेट पीछे घूम के, क्योंकि हमें केवल फॉर्म बनाना था इसलिए हमें अब ये थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ये छोटी हुई स्टिचेस में अब हम बनाएंगे front post double, sorry double crochet, normal वाला डबल क्रोशेट बना रहे हैं, यहाँ फ्रंट पोस्ट नहीं बनाने की ज़रूरत है, नॉर्मल डबल क्रोशेट बना रहे हैं। ये दोनों स्टिच में डबल क्रोशेट बन गया हमारा। तो देखिए थोड़ा सा क्रॉस जैसा स्ट्रक्चर आ गया। अब ये देखिए चार स्टिच में हमारा ये बना है, दो पे पहले बनाया तो फिर दो पे, अगली स्टिच में हम बनाएंगे फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट, यानी पांचवी स्टिच जो है हमारी वो फिर से फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट की होगी। इसीलिए हमने आपसे कहा कि जो हमारे फंदे हैं, यानी जो स्टिचेस थी, चेन थी, वो फाइव के मल्टीपल होना चाहिए। फिर हमने यार्न ओवर किया, दो स्किप की स्टिचेस को थर्ड स्टिच पे extended front post double crochet बना लिया। इस तरह से ही बनाना है, तीन फंदे हो जाएंगे और तीन में सबसे पहले पहले वाले को बुनना है, फिर दो को साथ में और फिर दो को साथ में। फिर चौथे वाले में भी हम इसी तरह extended front post double crochet बनाएंगे और फिर पीछे बैक होकर पहली और दूसरी जो स्टिच हमने इसमें छोड़ी थी उसमें हम बनाएंगे डबल क्रोशेट। और फिर पांचवी स्टिच जो होगी इसके बाद उसमें फिर से फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट। इसी क्रम को ये देखिए पीछे घूम के जो छूटी हुई स्टिचेस हैं उसमें हम बना लेंगे डबल क्रोशेट। ये देखिए इसको डबल क्रोशेट बनाना है, दो स्टिच लगातार जो हमने छोड़ी थी दोनों में डबल क्रोशेट बना लिया, ये एक हो गया। और फिर इसके जस्ट बाद वाले में भी हम फ्रंट वो डबल क्रोशेट बना लेंगे, फिर यार्न ओवर करेंगे और जो बाद अगली स्टिच है पांचवी उसमें हम फिर से फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बना लेंगे। पूरे सर्किल में हमें इसी तरह बनाना है और हमें एंड में क्या करना है वो हम आपको अभी दिखाते हैं। एंड में यहाँ पे जो एक चेन ली थी उसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे, पूरे में ऐसे ही करते हुए जाएंगे और यहाँ पे स्लिप स्टिच लेंगे।
डिज़ाइनिंग की फ़र्स्ट रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब देखिए क्या करते हैं। अभी हमें एंड वाला जोड़ना बता रहे हैं, तो ये एंड में हमने यहाँ पे क्रॉस एक बनाया है, एक क्रॉस आपके यहाँ पे है ही है। तो जो हमने एक चेन बनाई थी उसमें स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ दिया। फिर हम तीन चेन ना बना के एक चेन बनाएंगे और फिर यार्न ओवर करके यही जो चेन वाली हिस्सा है इसी में ही हम बना लेंगे फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट, तो कोई अंतर नहीं लगेगा। अब हमारे पास ये क्रॉस स्ट्रक्चर है, इसमें सबसे पहले हमें ये जो तिरछी डायगोनल लाइंस है उस पर हम एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बनाएंगे, दूसरी वाले पे दूसरा फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और जो दो पीछे से दिख रही है उस पर भी फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बनाएंगे। यानी डिज़ाइनिंग का जो सेकंड रो है उसमें हमें सिर्फ और सिर्फ हर स्टिच में एक एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट ही बनाना है। बट स्टिच पहले तिरछी वाली दिखती हैं तो हम तिरछी पे बनाएंगे और उसके बाद हमारी जो पीछे से हमने डबल क्रोशेट बनाते हैं वो दिखती हैं। तो क्रम वैसे ही रखना है, यानी स्टिच को कोई इधर उधर नहीं करना है और सब पे हमें बनाना है सिर्फ front post double crochet. Second row ऐसे ही रहेगी हर बार। पहली रो में तो हमें अपने केबल्स को बनाना है और दूसरी रो में हमें सिर्फ फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बनाना है। पूरे सर्किल में ऐसे करेंगे और यहाँ पे जोड़ेंगे। ये रो भी हमारी फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट की पूरी हो गई है। अभी देखिए हमें यहाँ पे आपको एंड में कैसे ये जो चेन हमने शुरू में बनाते हैं इसी में ही स्लिप स्टिच कर देते हैं। अब फिर एक चेन बना ली और इसी जो बेस है यहाँ पर इसी में ही हम फिर से बना लेंगे अपना फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट, क्योंकि हमें डिज़ाइन एक सी रखनी है। तो ये फ्रंट पोस्ट हो गया। अब हम फिर यार्न ओवर करेंगे और दो स्टिच को यानी दो को छोड़ते हुए तीसरे में एक्सटेंडेड डबल क्रोशेट और फिर चौथे में एक्सटेंडेड डबल क्रोशेट बनाएंगे। फिर इन दोनों को आगे ले लेंगे और जो दो स्टिच हमने पीछे छोड़ी हैं उनमें हम फिर से डबल क्रोशेट बना लेंगे। अगर आपको स्पीड ज़्यादा लग रही हो तो आप वीडियो के ऊपर जो थ्री डॉट्स एक वर्टिकल लाइंस में हैं उनको क्लिक करके आप स्पीड घटा बढ़ा सकते हैं। ये सेम वैसे ही बनने वाली है ये थर्ड रो जैसी हमारी फर्स्ट रो बनी थी, यानी दो extended front post double crochet और उसके बाद दो डबल क्रोशेट और फिर एक डबल क्रोशेट जो पांचवी स्टिच में होता है। तो इसी तरह से ये रो पूरी करेंगे और अगली रो में फिर से हम बनाएंगे सिर्फ और सिर्फ front post double crochet. Alternate में हमें एक रो फ्रंट पोस्ट की बनानी है और एक रो ये डायगोनल्स की बनानी है और यहाँ हर बार चेन के साथ स्लिप स्टिच करनी है। सेवन इंचेस तक हम सेम इसी तरह से बिनते हुए जाएंगे।
तो ये हमने लगभग सेवन इंच इस तरह से बिन लिया है। अब हम आपको नाप के दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से ये दिख रहा है। ये पूरा सेवन इंच से ज़्यादा हो, कम नहीं होना चाहिए क्योंकि नॉर्म, नॉर्मल जो कैप्स होती हैं वो सेवन इंच लगभग होती है, उसके बाद ही वो डॉम शेप में सिकुड़ती हैं। तो अब हम इसको धीरे धीरे ऊपर से डॉम शेप यानी थोड़ा सा कम करते जाएँगे एरिया। अब हम एक चेन बनाएँगे और यहाँ बेस पे जाकर हम बना लेंगे इसके फ्रंट पोस्ट double crochet. अभी देखिए, अभी जितने जो दो डायगोनल्स हैं हमारे, हमने एंड जो है अपना वो किया है double crochet वाली लाइन पे, फ्रंट पोस्ट double crochet वाली लाइन पे। अब हमें डायगोनल बनाना था तो एक डायगोनल बनाया, वो भी इनकम्प्लीट, यानी लास्ट की दो स्टिचेस को एक नहीं किया और फिर से यार्न ओवर किया, अगला डायगोनल भी इसी तरह से बना लिया, यानी extended front post double crochet इस तरह से बना लिया और तीनों को एक साथ ही कंप्लीट किया। तो इस तरह से हमारा एक स्टिच कम हो गई यहाँ पे, क्योंकि दो को एक साथ हमने बिन लिया है। तो इस तरह से एक स्टिच कम की और पीछे हमारे दो स्टिच हैं और उन दोनों पे हमें एक ही एक double crochet बनाना है, यानी हमें सिर्फ जो आगे से हमारा डायगोनल स्ट्रक्चर यानी extended front post double crochet बना रहे थे उसको हमने दोनों को एक साथ कर लिया है, बाकी कोई चेन नहीं ला रहे हैं। यानी जो बैक पे जाके दो double crochet बना रहे थे वो वैसे ही बना रहे हैं और पांचवी स्टिच में जो फ्रंट पोस्ट double crochet बना रहे थे वो वैसे ही बना रहे हैं। तो देखिए ये एक्सटेंडेड वाली लाइन है, इसको हमने हा, हाफ बनाया, फिर यार्न ओवर किया, दूसरे वाले को भी हाफ बनाएंगे और फिर दोनों को एक साथ यूँ कंप्लीट कर देंगे। तो ये दो डायगोनल एक साथ हो जाएंगे। फिर इसको आगे करके जो दो स्किप की थी स्टिचेस उस पर हम लोग double crochet बना लेंगे। इस तरह से थोड़ा सा सिकुड़ जाएगा हमारा स्ट्रक्चर। और फिर पांचवी पे फ्रंट पोस्ट double crochet पूरी रो ऐसे करनी है और एंड में हमें स्लिप स्टिच करनी है अपनी जो एक चेन हम शुरू में बनाते हैं उसके साथ। पूरा ऐसे ही करते जाएंगे, आसान है, बस हमें ये याद रखना है कि हमें सेवन इंच के बाद अपना ये जो डायमीटर है उसे धीरे धीरे ग्रेजुअली कम करना है। एक साथ कम करेंगे तो वहाँ पे प्लेट्स आ जाएंगी, इसीलिए ऐसे कर रहे हैं। एंड में यहाँ पे जोड़ देंगे हम और इसके ऊपर फिर से हम बनाएंगे। तो इस तरह से ये रो पूरी हो गई और हमने लास्ट में स्लिप स्टिच कर ली है, वो करने जा रहे हैं, स्लिप स्टिच ये कर दी इस तरह से। फिर एक चेन हम बना लेंगे, ये चेन हो गई, बेस पे जाके front post double crochet, same base पे जाते हैं और फ्रंट पोस्ट करते हैं। अब जितनी भी हमारे पास स्टिचेस है, यानी ये दो जुड़ी हुई डायगोनल, इनको एक साथ हम फ्रंट पोस्ट double crochet बनाएंगे। पीछे की दो स्टिचेस और दोनों को अलग-अलग रखते हुए ही हम बनाएंगे इनकम्प्लीट फॉर्म में फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट। ये देखिए दोनों इनकम्प्लीट है, यानी दोनों को साथ साथ कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हर का तीन फंदे हुए, तीनों को एक साथ कर दिया। इस तरह से हमारी जो बे पीछे की जो फ्रंट पोस्ट है उसमें भी एक का अंतर आ गया। देखिए यहाँ पर क्रॉस बन गया, वो भी दो का एक करके। अब यहाँ पे डायगोनल तो एक है ही है, ये फ्रंट पोस्ट बना। फिर ये हमारी दो बैक की जो स्टिचेस है इसमें भी फ्रंट पोस्ट बनाएंगे इनकम्प्लीट फॉर्म में, ये दोनों को एक साथ करके एक साथ उतार देंगे। तो ये इस रो में हमें करना है, यानी फर्स्ट में हमने डायगोनल को एक साथ करके इनकम्प्लीट फॉर्म में कंप्लीट किया और अब की बार हमें जो पीछे की दो डबल क्रोशेट्स होते हैं उनको फ्रंट पोस्ट बनाते हुए एक साथ कंप्लीट किया। इस तरह से धीरे धीरे ग्रेजुअली हमारा ये सरकमफेरेंस इसका कैप का वो धीरे धीरे कम होगा और एंड में हमें एकदम ये क्लोज मिल पाएगा। तो हमें इसी तरह से करना है। जो पांचवी स्टिच हमारी फ्रंट पोस्ट होती है उसमें हमें कोई अभी अंतर नहीं लाना है। ऐसे ही देखिए धीरे धीरे यहाँ पर एंड में जोड़ेंगे। मीटर थोड़ा सा कम हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। अब हम इसे और थोड़ा थोड़ा सा कम करेंगे, देखिए कैसे करते हैं। तो हमें एंड में ये स्लिप स्टिच कर लेनी है। फिर हमें यहाँ पर एक चेन बनानी है और उसके बाद ये हमने एक फ्रंट पोस्ट double crochet बनाया उसी बेस के साथ, और ये जो दो एक साथ थे बैक वाले उन पे भी हम एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट ही बना रहे हैं, वो भी इस तरह से। फिर पीछे जाके हम एक एक ही सिर्फ बना रहे हैं, वो भी इनकम्प्लीट फॉर्म में। ये हमने पांचवी स्टिच को बनाया, क्योंकि अब हमारा जो है वो डायगोनल्स तैयार करने हैं। अभी तो हमने फ्रंट पोस्ट वाली लाइन बनाई थी लास्ट, तो ये अब ये दो स्टिच एक साथ है, इनको एक साथ हम extended front post double crochet बनाया। पीछे बैक में गए, बैक में सिर्फ एक स्टिच होगी क्योंकि हम यहाँ एक ही स्टिच स्किप कर रहे हैं, और उससे हमने डबल क्रोशेट बना लिया। फिर ये अगले स्टिच को फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट बना लिया। जब आप बनाएंगे तो आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। अभी देखिए जो क्रॉस बन रहा है वो सिर्फ एक ही एक का बनेगा और हमें इसको डॉम को काफ़ी कम मिलेगा। ये देखिए अब डॉम कितना कम हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, स्लिप स्टिच कर लिया एंड में हमने। अब हम तीन चेन बनाएंगे। अभी हमने ये रो जो है वो तीन चेन बना के ये डायगोनल वाला है और ये पीछे बैक का है, तो हम इन तीन स्टिच को एक साथ हाफ हाफ बनाएँगे, वो ध्यान दीजिएगा। ये डायगोनल लिया, जो एक्सटेंडेड वाला था उसे इनकम्प्लीट बनाया, यानी एक स्टिच रह गई। पीछे वाले जो एक स्टिच है उसको भी फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट में इनकम्प्लीट बनाया और उसके अगला इसको भी इनकम्प्लीट फॉर्म में बनाया। तो चार फंदे हैं, चारों को एक साथ कंप्लीट किया। फिर अगला आया डायगोनल, डायगोनल को इनकम्प्लीट बनाया, पीछे वाले को भी फ्रंट पोस्ट के फॉर्म में इनकम्प्लीट बनाया और जो सीधे लाइन बन रही थी फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट की लगातार, उसको भी हमने ले लिया और इनकम्प्लीट बनाया, चार फंदों को इकट्ठे ले लिया। तो ये इस तरह से हमारी जो चार फंदे ये एक साथ सिकुड़ रहे हैं और हमारा डायमीटर काफ़ी कम हो जाएगा। एंड में हमें जोड़ना है इसको, एंड में वही थर्ड चेन में, इसमें तो क्योंकि हमने शुरुआत चेन से की है तो यहाँ थर्ड चेन में जोड़ देंगे और ऐसे ही पूरे में करेंगे। ये देखिए, ये हमारा ये रो कंप्लीट हो गया। इसमें सब डबल क्रोशेट बचे हैं। एंड वाला आपको दिखा रहे हैं। एंड में ये हमारा ये एक है, इसे हमने हाफ बना लिया, फिर उसका जो क्रॉस में पीछे था उसको भी हाफ बना लिया। इसमें हमारी जो अगला हमारा लास्ट वाला लाइन थी वो नहीं होती, वो इसलिए इसे इकट्ठे ही कर दिया और फिर एंड में थर्ड चेन में स्लिप स्टिच कर दी। तो ये रो कंप्लीट हो गई हमारी। डायगोनल सॉरी डायमीटर इतना सा ही बचा है अब हमारे पास जिसे कंप्लीट करना है। अब हम फिर से अगली रो के लिए तीन चेन बनाएँगे। ये तीन चेन हमारी बन गई और फिर अब देखिए हमारे पास सिर्फ और सिर्फ डबल क्रोशेट्स हैं, तो दो डबल क्रोशेट को इनकम्प्लीट फॉर्म में हम बनाते जाएँगे। ये एक बन गई इनकम्प्लीट, फिर दूसरी बन गई। इनकम्प्लीट का मतलब ये तीन को दो करते हैं बट दो को एक नहीं करते हैं। दो डबल क्रोशेट इसी तरह से हाफ हाफ बनाते हैं और उनको एक साथ कंप्लीट करते हैं। तो इस तरह से हमारी ये डिक्रीज़ होती जाती है और डायमीटर काफ़ी कम बनता है। तो इस तरह से हमें पूरे सर्कल में करना है। ये देखिए, और अगली रो में आप देखेंगे काफ़ी कम हमें ये होल, ये जो बीच का है ये मिलेगा और एंड में थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे। ये देखिए अब होल काफ़ी छोटा सा रह गया है। अब ये थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच कर दे रहे हैं और इस रो में भी हमें क्या करना है, दो बेस के तीन, एक ही चेन बना रहे हैं सिर्फ, दो बेस के फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट एक साथ कंप्लीट करने हैं, जैसे प्रीवियस रो में किया था सेम वही इस रो में भी करेंगे हम। दो फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशेट को एक साथ कंप्लीट करते जाएँगे और डायमीटर एकदम हमारा निग्लिजिबल हो जाएगा, एकदम बहुत ही छोटा रह जाएगा। ये तीन एक साथ किया, ये देखिए होल काफ़ी कम रह गया। बस अब हम इसकी सुई की मदद से अब इसे कंप्लीट करेंगे। तो ये एंड में हमने एक स्लिप स्टिच कर दी, जो तीन एक चेन बनाई थी उसके साथ ये, और ये देखिए यहाँ ये हो गई स्लिप स्टिच। अब डायमीटर में कोई छेद नहीं है और फिर एक स्लिप स्टिच और करते हुए थोड़ा बड़ा धागा कट कर देंगे हम।
बड़ा धागा थोड़ा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें सुई डाल के हम इसे सिलेंगे थोड़ा सा, तो हम सुई डाल में डाल सुई में धागा ले लिया है। वैसे तो हमारा ये शुरुआत ऊपर का हेड तैयार है, लेकिन इस पर जो भी बिर्रापन है वो ख़त्म करने के लिए हम हर स्टिच में इस तरह से सुई से डालते जाएंगे और फिर खींच के कस देंगे और लास्ट में अंदर जाके, यानी अंदर की तरफ जाके नॉट लगा देंगे। ये ट्यूटोरियल अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर कुछ भी आपको पूछना बताना हो तो आप कमेंट करिएगा और फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा के, बेल आइकन दबा के और ऑल ऑप्शन चुनिएगा। इस तरह से हमने हर स्टिच में ये धागे को पिरो लिया और अंदर जाके हमने यहाँ पर नॉट लगा के पास से अब हम धागे को कट कर देंगे। ये कैप हमारी इस तरह से कंप्लीट हो गई है। आपको दिखाते हैं इसका फाइनल लुक ये कैसी दिख रही है। I hope आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो। इसका ऊपर का हिस्सा और ये साइड का हिस्सा बहुत ही खूबसूरत है और पहनने में भी ये अच्छा वार्मथ देता है। Thank you.